हेलो फ्रेंज, वेलकम टो ए 24 नॉलेज ए ओफिशल यूटूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे IDBI बैंक की नियू रिकुर्माइन नॉटिफिकेशन के ओनलाइन फॉर्म अपलाए प्रोसेस के बारे में तो फ्रेंज, यहाँ पर जो यह नॉटिफिकेशन है, IDBI बैंक में यह फ्रेंज, आपके यहाँ पर जारी की गई है एजुकेटिव पोस्त के लिए, जिसके लिए फ्रेंज, आप ओनलाइन आवेदन कर सकते हैं और इस वेकेंसी और नॉटिफिकेशन से रिलेटेट जानकारी आपको जॉबरास्ता.com पर देखने को मिल जाएगी लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर आप डेटेल्स को वेरिफाए और चेक कर सकते हैं तो यहाँ पर देखिए फन जो यह नॉटिफिकेशन है, इसके लिए आप अपलाए ऑनलाइन कर सकते हैं और यह वेकेंसी जो है वो आपके 1036 पोस्त के लिए है, जिसमें फैंसे 24 मैं से 7 जून 2023 तक आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे अपलाई करने के लिए फैंस, आपको आना होगा इस पोर्टल पर जहां से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं सबसे पहले फैंस, आपको New Registration टैब पर किलिक करना है इसके बाद फैंस, आपको यहाँ पर यहाँ पर कुछ basic जानकारी फिल करनी है आपको friends आपकी actual जानकरी fill करनी है मैं सिर्फ यहाँ पर जो data है वो demo के तौर पर यहाँ पर fill कर रहा हूँ सबसे पहले friends से यहाँ पर आप देंगे आपका नाम तो first name देना जरूरी है middle name या last name है तो आप यहाँ पर दे सकते हैं और यहाँ पर जो confirm का option है यहाँ पर friends आपकी mail ID को आप friends यहाँ पर with domain आपको देना होगा तो आपकी जो भी actual mail ID है वो आप यहाँ पर fill करेंगे इसके बाद आपके security code को fill करेंगे और उसके बाद save and nest आप यहाँ से कर देंगे इसके बाद friends आपका देखे जो registration process है वो complete हो जाएगा registration process complete होने के बाद आपको friends फोटोग्राफ और signature यहाँ पर upload करने है तो आपको friends इसके लिए गाइडलाइन दी गई है आप गाइडलाइन चेक कर सकते हैं जैसे 20-50 kb में photograph और 10-20 kb में आपको signature upload करना है तो browse पर click कीजिए, file को select कीजिए और यहाँ पर upload कर दीजिए तो friends से photo and sign upload करने के बाद आपको friends से next app पर click करना है इसके बाद friends से सबसे पहले आपको option मिलता है category का तो आपकी इन में से जो भी category है general, OBC, SC, ST आप select कर सकते हैं और इसके बाद friends अगर आप PH candidate है तो yes कर सकते हैं type of disability क्या है वो आपको select करनी है इसके बाद friends आपकी जो disability है वो permanent है या नहीं है आपका disability certificate कप तक valid है इसके लबाद आपको extra time चाहिए आपका writing hand affected है आपको subscribe चाहिए नहीं चाहिए आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं नहीं है PH candidate simply आप no कर देंगे इसके बाद friends यहाँ पर एक परसन है अगर आप specified disability covered जो की friends section 2S के अंदरगत होती है तो आप यहाँ पर yes no कर सकते हैं इसके अलाबा friends नीचे आपको यहाँ पर आना है जिसमें आप subscribe की जानकारी प्रोवाइड करेंगे अगर आप इसमें applicable है आप लेना चाहते है इसक्राइब तो नहीं तो आप सको directly नीचे आना है और यहाँ पर friends नीचे आपको आने पर आपसे पूछेगा चाइल्ड या फैमिली मेंबर जो की 1984 राइट्स के में जो है affected है तो यहाँ आप कर सकते हैं religion आपको select करना है इसके बाद minority community मतलब जैन, सिख, बौद, पारसी, मुसल्मान इस क्राइटेगरी से बिलॉंग करते हैं तो यहाँ आप कर सकते हैं इसके बाद आपको देनी है इसके बाद तू आईडी डिटेल्स आपको देनी है सबसे पहले देखे पैन कार्ड, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, अधार कार्ड आपको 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 देनी है इसके बाद आपको देनी है इसके बाद आपको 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 यहाँ पर एंटर करना होगा इसके बाद आपको पूरा एडर्स क्या है और यह आपका प्रिजेंट एडर्स रहेगा इसमें आपको सबसे पहले डिस्टिक मेंशन करना है आपका स्टेट मेंशन करना है और उसके बाद आपको आपका पिन कोड मेंशन करना होगा अगर आपका friends present और permanent address same है तो आप same as पर क्लिक कीजिए अलग-अलग है तो आप अलग-अलग entry करेंगे इसके बाद choice of GST select कीजिए और उसके बाद यहां से data को validate कर दीजिए validate का फाइदा क्या है कि कोई भी option अगर आपने blank छोड़ा होगा तो आप check कर सकते हैं कि यह options आपको यहां पर fulfill करने है जैसे ही आप इन options को fulfill करेंगे और उसके बाद friends से validate पर click करेंगे तो देखिए verified आपका यह successful हो जाएगा verified होने के बाद आपको directly save a network click करना है यहां पर आने के बाद सबसे पहले रेखिए qualification एक मई 2023 तक complete आपकी हो जानी चाहिए तो सबसे पहले friends से duration का option आपको मिलता है तो यहां पर आपके जो भी school का नाम है college का नाम है वो पूरा college का नाम आप देंगे इसके बाद friends से आपको यहां पर देना है name of the university मतलब आपका friends जो university है उसका नाम क्या है वो आपको यहां पर प्रोवाइड करना होगा पूरा नाम आप यहां प्रोवाइड कीजिए डिगरी subject के stream कौन सी है वो आप यहां से select कर सकते है date of passing क्या है तो date, month and year friends आपको यहां पर जो है select करना होगा यह select करने के बाद next option है percentage का तो आपकी जो भी percentage है वो आप यहां पर provide कर देंगे और class of division आप यहां से select कर लेंगे इसके बाद है numbers अब numbers देखिए आपको यहां पर दिये गए है year 1, year 2, year 3, year 4, year 5 और यहां पर दिये गए है semester तो semester 1 है, semester 2 है, semester 3 है, semester 4 है आपके जो भी numbers यहां पर है उसके according आप यहां पर जानकारी provide कर सकते है अब यहां पर देखिए friends जो year वारा section है, यहां पर marks obtain और total marks आपको यहां पर जानकारी provide करनी है तो यहां पर देखिए friends हमने जो year system है हमारा तो हमने year में आपके जो numbers है वो enter करती है इस वाले में हमने 0 ही रखेने दे दिया है, अगर आपका फ्रेंट से यहाँ पर semester system है, तो आप दोनों भागों में लिखेंगे, अगर आपका year system है, तो आप यह तो वन semester में या second semester में, किसी में भी entry कर सकते हैं, आपको उसके related guideline यहाँ पर दी गई है, और यह percentage आपके यहाँ पर देखे जो भी आप enter करते हैं यह same होनी चाहिए तो friends, sample के तोर पर देखे मैंना भी data एंटर की है आपका जो actual data है वो आप enter करेंगे अगर आपके पास PG degree है कोई professional qualification है तो आप जानकारी दे सकते हैं आपको computer की basic knowledge होनी चाहिए आप yes करेंगे और क्या basic knowledge है तो आप basic knowledge लिख सकते हैं कोई certificate है तो certificate की जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं अगर कोई work experience है तो आप यहाँ पर yes or no कर सकते हैं language आप कौन-कौन सी जानते हैं तो कम से कम एक language तो आपको आनी चाहिए लिखना पहड़ना और बोलना मतलब read, write और speak बाकि आप चाहे तो multiple language दे सकते हैं इसके लिए प्री exam training अगर आप लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर yes कर सकते हैं इसके बार आप इस data को validate करेंगे और verified होने के बाद आप data को save and nest कर देंगे इसके बार friends से नीचे आता है declaration declaration में आप I agree करेंगे, complete registration पर click करेंगे उसके बार यहाँ से okay आप इसे कर देंगे okay करने के बार आप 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 देखे left thumb impression है और hand run declaration है जो कि आपको यहाँ पर upload करना है तो इसके लिए friends से आपकी जो file है वो आपको friends से select करके यहाँ पर upload करनी है और इस तरह से ही friends से आपको hand run declaration भी यहाँ पर लिखना होगा अब इसका जो format है वो आप jobrasa.com पर check कर सकते हैं या friends notification में आप जाएंगे आपको hand run declaration का format मिल जाएगा तो यहाँ पर friends यह hand run declaration का format है जिसमें आपको आई के बार आपका नाम लिखकर हैरेवाइड डिकलेवार करने के बार आप इसे required तक लिखेंगे आपकी self handwriting में और उसके बार यहाँ पर upload करने के बार save and nest कर देंगे इसके बार आपको इस data को ok करना है और आपका जो nest option है वो payment का है और payment करने के लिए आपको जो भी security code या capture code यहाँ पर मिलता है यह capture code आपको यहाँ enter करना है और उसके बार डाटा को यहाँ से submit करके verify कर देना है इसके बार आपका जो build desk है यह open हो जाएगा और build desk के लिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा wait करना होगा page को आपको refresh या close नहीं करना है इसके बार जो build desk है वो payment gateway है इसमें आप multiple options है credit card, debit card, net banking, UPI आप कोई भी option यूज़ कर सकते हैं इसमें आपको credit card या debit card में details डालनी है अपने card की या net banking में आप net banking select कर सकते हैं किसी भी bank की जैसे ही आपका payment यहाँ पर verify होगा आपको redite कर दिये जाएगा इसके home page पर home page पर आने के बाद friends आपको यहाँ पर देखिए login section मिलता है जहाँ पर arrestation number और जो password आपको मिला है और यह capture को डाल कर आप यहाँ से submit कर सकते हैं तो friends इस submit करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए print application का option मिल जाएगा और आप यहाँ से आपका जो print out है वो save करके PDF में अपने पास से रख सकते हैं future use के लिए future reference के लिए तो यहाँ पर इस video हमने बात की कैसे आप IDBI bank का executive form apply कर सकते हैं step by step process के बारे में अगर आपको हमारा यह video update पसंद आई है तो like, subscribe and share की जरूर कीजिए और बाकी के ऐसी ही जानकारी के लिए बने रही हमारे साथ देखते रहे हमारा डिटीट चैनल and last thanks for watching